तो क्या यह गाना राजेंद्र कुमार साहब पर नहीं, शम्मी कपूर साहब पर पिक्चराइज होता? रफ़ी साहब का वो गाना जिस गाने में राज कपूर के साथ धोखाधड़ी हो गई थी, और ये गाना कोई आम गाना नहीं था, ये गाना BOLLYWOOD के top most evergreen romantic song में से एक गाना है जिस गाने में राज कपूर के साथ धोखाधड़ी हुई थी। क्या ये गाना राजेंद्र कुमार साहब पर नहीं, शम्मी कपूर साहब पर पिक्चराइज होता? आज इस बारे में बात करेंगे, इस गाने के बारे में बात करेंगे, कौन सा गाना है, क्या हुआ था, ये सब जानेंगे। बने रहिएगा वीडियो के एंड तक मेरे साथ। दोस्तों चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार, मैं महेश कोहली BOLLYWOOD sangeet ke safar se। राज कपूर साहब म्यूजिकल जीनियस इंसान थे। जितनी उनको फिल्मों की नॉलेज थी, जिस तरह के बड़े वो फिल्म मेकर थे, उतने ही उनको गानों की नॉलेज थी। म्यूजिकल जीनियस थे राज कपूर साहब। जितने भी उनकी फिल्म के नायाब गाने बने उनमें राज कपूर साहब की मेहनत है,
भोर भये पन घट पे। सुन साहिबा सुन।
उनके पीछे राज कपूर साहब की मेहनत है, ये बताने की जरूरत नहीं है। किस्सा तो यहां तक है, राज कपूर साहब की फिल्म आवारा, उसके जब ड्रीम सीक्वेंस पे गाना पिक्चराइज होना था, इस गाने की रिकॉर्डिंग सुबह नौ बजे से शुरू होती है और अगले दिन सुबह छह बजे तक चलती है, यानी लगभग बीस इक्कीस घंटे तक इसकी रिकॉर्डिंग चलती है। शंकर जयकिशन ने यह गाना घर आया मेरा परदेसी सुबह नौ बजे से रिकॉर्ड करना शुरू किया और रात को नौ बजे राज कपूर कह देते हैं कि इस गाने में ढोलक मुझे सही नहीं लग रही है, इस गाने में ढोलक सही नहीं बज रही है। रात ही को आधा घंटे बाद नए ढोलकी प्लेयर को लाया जाता है और फिर घर आया मेरा परदेसी जैसे गाने की रिकॉर्डिंग शुरू होती है जो इक्कीस घंटे तक चली थी। तो ये था राज कपूर साहब का म्यूजिकल सेंस। दूसरी तरफ राज कपूर साहब के भाई शम्मी कपूर, शम्मी कपूर साहब को भी गानों की बहुत नॉलेज थी। अपनी रिकॉर्डिंग पर लगभग वो मौजूद रहा करते थे। रफ़ी साहब कैसे गाएंगे, कौन सा स्टाइल अच्छा रहेगा शम्मी कपूर साहब के लिए, रफ़ी साहब को वो बताते थे और फिर रफ़ी साहब उसी तरीके से गाना रिकॉर्ड किया करते थे। किस्सा ये भी है, आसमान से आया फरिश्ता, इसकी रिकॉर्डिंग पर शम्मी कपूर साहब मौजूद नहीं थे, विदेश में थे और शंकर जयकिशन साहब ने इसकी रिकॉर्डिंग शम्मी कपूर साहब के बगैर ही कर दी। रफ़ी साहब ने ये गाना गाया था। शम्मी कपूर साहब जब विदेश से आए तो शंकर जयकिशन पर भड़क गए थे, कैसे उनके एब्सेंस पे उन्होंने ये गाना रिकॉर्ड कर दिया। बाद में रफ़ी साहब ने उनको समझाया, शम्मी कपूर ने गाना सुना, तब शम्मी कपूर को राहत मिली कि रफ़ी साहब ने उनको ध्यान में रख करके गाना रिकॉर्ड किया था।
ओ जाने मन
और शम्मी कपूर साहब का एक और किस्सा मशहूर है, गाना कश्मीर की कली, तारीफ करूं क्या उसकी, जो बार बार इसमें तारीफ करूं क्या उसकी आता है एंड में, इसमें भी शम्मी कपूर साहब का हाथ था ऐसा कराने में। रफ़ी साहब ने जिस तरीके से आखिर में तारीफ करूं क्या उसकी बार बार रिपीट किया, ये शम्मी कपूर का आइडिया था। तो ये था दोनों भाइयों का म्यूजिकल सेंस। तो किस्सा यूं है, राज कपूर साहब की एक खासियत थी, जब उनकी फिल्म ग्राउंड पर होती थी, यानी उनकी फिल्म की जब शूटिंग होती थी, तो ना तो वो शराब को हाथ लगाते थे, ना वो मीट वगैरह कुछ ऐसी चीजें खाया करते थे। मगर जब उनकी फिल्म का काम खत्म हो जाया करता था और नई फिल्म की तरफ वो आगे बढ़ते थे, रोज शाम को महफिल लगती थी, महफिलों का दौर चलता था, जाम वगैरह का दौर चलता था, और उस महफिल में शंकर जयकिशन, हसरत जयपुरी, शैलेंद्र, ऐसी उनकी टीम मौजूद रहा करती थी। कभी-कभी उस महफिल में शम्मी कपूर भी आ जाया करते थे। तो राज कपूर साहब की एक फिल्म जिस देश में गंगा बहती है, इसका काम कंप्लीट होने के बाद जब ये सिनेमा घरों तक पहुंची तो राज कपूर अपने अगले प्रोजेक्ट की तरफ बढ़े। राज कपूर साहब अपनी अगली फिल्म के लिए बढ़े और ये बहुत बड़े बजट की फिल्म राज कपूर साहब बनाने जा रहे थे। तो इसके गानों पर सिटिंग हो रही थी। राज कपूर साहब वही रात को महफिलें लगाया करते थे, वहां पर गानों की बात हुआ करती थी, कैसे फिल्म के अंदर गाने आएंगे, कैसे गाने बनेंगे, कैसे म्यूजिक कंपोज होगा, कैसे गाने लिखे जाएंगे। तो सब उस महफिल में डिस्कस होता था फिल्म के बारे में और वहां पर मौजूद रहा करते थे शंकर जयकिशन, हसरत जयपुरी, शैलेंद्र साहब, और जैसा मैंने कहा कभी-कभी शम्मी कपूर भी आ जाया करते थे। तो राज कपूर साहब जब अपनी इस बड़ी फिल्म के गानों पर काम कर रहे थे, महफिल लगी हुई थी, शंकर जयकिशन, हसरत जयपुरी, शैलेंद्र ये सब मौजूद थे। तो इसी महफिल में शम्मी कपूर साहब भी आ पहुंचे थे। तो हसरत जयपुरी साहब एक रोमांटिक सिचुएशन पर बात अटकी हुई थी। हसरत जयपुरी साहब राज कपूर के लिए दो गाने उस रोमांटिक सिचुएशन के लिए लिख करके लाए थे। हसरत जयपुरी ने सोचा राज कपूर साहब इन दो गानों को सुनेंगे और जो इन दो गानों में से राज कपूर साहब को पसंद आएगा वो राज कपूर साहब को दे देंगे और दूसरा गाना छोड़ देंगे या दूसरी फिल्म के लिए रख लेंगे। तो हसरत जयपुरी साहब पूरे मूड के साथ आए थे कि राज कपूर साहब को इस रोमांटिक सिचुएशन के लिए वो दो गाने सुनाएंगे, राज कपूर साहब कोई तो सिलेक्ट करेंगे। तो इसी महफिल में शम्मी कपूर भी आए हुए थे और शम्मी कपूर की भी एक बहुत बड़ी फिल्म के गानों पर काम हो रहा था। तो हसरत जयपुरी साहब ने जैसी राज कपूर को गाने सुनाना शुरू किया, पहला गाना उन्होंने जैसी सुनाया, राज कपूर साहब, जैसा मैंने कहा महफिलों का दौर चल रहा था, जाम वगैरह सब चलते थे, तो राज कपूर साहब थोड़ा नशे में आ गए। जैसी हसरत जयपुरी साहब ने एक गाना सुनाया, फिर दूसरा गाना सुनाया, तो दूसरे गाने तक राज कपूर साहब को ज्यादा नशा हो गया था और राज कपूर साहब ने ये गाने सुने ही नहीं। वहां पर शम्मी कपूर ये सब गाने सुन रहे थे, दोनों गाने सुन रहे थे। जैसा मैंने कहा शम्मी कपूर की भी फिल्म पर काम हो रहा था और दोनों की फिल्म में राज कपूर साहब और शम्मी कपूर साहब की फिल्म में सिमिलरिटी ये थी, शम्मी कपूर साहब की भी फिल्म के म्यूजिक डायरेक्टर शंकर जयकिशन थे, हसरत जयपुरी गीतकार थे, शैलेंद्र गीतकार थे, और राज कपूर साहब की भी फिल्म के म्यूजिक डायरेक्टर शंकर जयकिशन, गीतकार हसरत जयपुरी, शैलेंद्र, ये सब थे। तो सिमिलरिटी दोनों की फिल्मों में ये थी, म्यूजिक डायरेक्टर एक, गीतकार एक। तो जब शम्मी कपूर ने दोनों गानों को सुना तो दूसरा गाना शम्मी कपूर को बहुत पसंद आया। अब शम्मी कपूर भाप गए कि राज कपूर साहब ने ये गाने सुने नहीं, राज कपूर साहब को ज्यादा नशा हो गया है। तो दूसरा गाना इतना पसंद आया शम्मी कपूर साहब को, उनके मन में लालच आ गया क्यों ना वो दूसरे गाने को अपनी फिल्म के लिए इस्तेमाल कर ले। हसरत जयपुरी साहब को शम्मी कपूर महफिल के बाहर लेकर के आए। उन्होंने हसरत जयपुरी साहब को कहा, देखो आपने जो दूसरा गाना भाई साहब को सुनाया है वो गाना आप मुझे दे दो। हसरत जयपुरी ने कहा, कैसे ये गाना मैं आपको दे दूं, ये तो मैं राज साहब के लिए ये लिख करके लाया हूं। दोनों गाने राज कपूर साहब सुनेंगे, इन दोनों गाने में से जो भी राज कपूर साहब सेलेक्ट करेंगे वो गाना मैं उनको दे दूंगा और दूसरा जो वो रहने देंगे वो गाना मैं आपके लिए रख दूंगा। मगर शम्मी कपूर नहीं माने। शम्मी कपूर ने फिर हसरत जयपुरी साहब को कहा, देखिए भाई साहब को कुछ पता नहीं चलेगा, भाई साहब ज्यादा नशे में है, तो आप ये दूसरा गाना मुझे ही दे दीजिएगा और भाई साहब को कह दीजिएगा जो पहला गाना आपने उनको सुनाया है बस यही गाना इस फिल्म की सिचुएशन के लिए था और भाई साहब को पहला गाना भी पसंद आएगा, यकीन मानिए। हसरत जयपुरी मान नहीं रहे थे। शम्मी कपूर ने किसी तरह से हसरत जयपुरी साहब को राजी किया और वो दूसरा गाना अपनी फिल्म के लिए रख लिया। अब ये दो गाने कौन से थे, पहले तो मैं दोनों फिल्मों के बारे में बताऊंगा, शम्मी कपूर साहब की भी और राज कपूर साहब की भी। राज कपूर साहब की जिस फिल्म के गानों पर काम हो रहा था, जिस फिल्म के लिए महफिल लगी हुई थी, डिस्कशन हो रहा था, राज कपूर साहब की वो फिल्म थी संगम। शम्मी कपूर साहब की जो फिल्म बन रही थी वो फिल्म थी जंगली। तो शम्मी कपूर साहब को भी जंगली में एक रोमांटिक सिचुएशन के लिए गाना चाहिए था जो उन्हें राज कपूर साहब की इस महफिल में मिल गया। जी हाँ, ये दोनों गाने जो हसरत जयपुरी साहब ने राज कपूर साहब को सुनाए थे, पहला गाना था ये मेरा प्रेम पत्र पढ़ करके तुम नाराज ना होना,
ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर
और दूसरा गाना था एहसान तेरा होगा मुझ पर। तो
एहसान तेरा हो।
इस तरह शम्मी कपूर साहब की फिल्म जंगली में आया एहसान तेरा होगा मुझ पर, जिसके दो वर्जन बने, एक लता जी ने गाया, एक रफ़ी साहब ने गाया। रफ़ी साहब वाला वर्जन ज्यादा पॉपुलर है। और ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर इस तरीके से संगम में आया जो राजेंद्र कुमार साहब पर पिक्चराइज हुआ। क्या राज कपूर साहब को इस बात का पता चला था बाद में? जी हाँ, राज कपूर साहब को जब इस बात का पता चला, राज कपूर साहब काफी नाराज हुए थे।
उन्होंने शम्मी कपूर साहब का बंद करा दिया था अपनी महफिलों में आना। इतने नाराज हो गए थे शम्मी कपूर साहब से वो, काफी समय तक शम्मी कपूर साहब से उनकी ये नाराजगी रही। हसरत जयपुरी साहब से भी राज कपूर साहब इस बात को लेकर के नाराज हो गए कि उनकी इजाजत के बगैर कैसे ये गाना उन्होंने शम्मी कपूर को दे दिया, ऐसी धोखाधड़ी उनके साथ क्यों की गई। बाद में हसरत जयपुरी साहब ने सारी स्थितियां समझाई, राज कपूर साहब को किसी तरह से कन्विंस करा और फिर बात बन गई। और ये दोनों गाने जिनका किस्सा आज मैंने आपको सुनाया है, टॉप मोस्ट एवरग्रीन रफ़ी साहब के रोमांटिक सॉन्ग है, बल्कि बॉलीवुड के top most evergreen romantic songs में से ये दो गाने अलग ही मकाम रखते हैं, नायाब ये गाने हैं। जंगली 1961 में आई थी और संगम 1964 में आई थी। संगम इसलिए लेट आई थी क्योंकि संगम की जो शूटिंग हुई थी वो देश से बाहर भी हुई थी, इसलिए संगम को सिनेमा घरों तक पहुंचने में वक्त लगा, जबकि जंगली संगम से पहले लोगों के बीच में आ चुकी थी। तो दोस्तों ऐसे भी किस्से में, ऐसे किस्से में आपके लिए लेकर के आता रहूंगा। महेश कोहली को दीजिएगा इजाजत। Good bye, good luck and take care.